Hello friends, how are you. आज की हमारी रेसिपी है fruit custard. Fruit custard बनाना बहुत ही इजी है। हमारे पास जो अवेलेबल इंग्रेडिएंट्स होते हैं उसी से fruit custard बन जाता है। हमें उसके लिए कोई स्पेशल इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत नहीं होती। फ्रेंड्स, वीडियो देखने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। सब्सक्राइब करना इज़ मस्ट। तो सबसे पहले fruit custard में मैंने लिए हैं बनानास। मैंने तीन बनाना, पपाया, एप्पल्स और अनार के दाने लिए हैं। उसके बाद मैंने एक कंटेनर लिया है, पैन लिया है, उसमें मैंने टू लीटर्स ऑफ मिल्क लिया है। मैंने उसे बॉईल किया है अच्छे से। फ्रेंड्स, आपको दूध अच्छा बॉईल करना है जब तक वो रिड्यूस नहीं होने लग जाता, और आपको उसे कंटिन्यूस चलाना है जिससे कि वो आपके पैन पर चिपक ना जाए। ये देखिए, इस तरीके से आप दूध को कंटिन्यूस चलाते रहिए। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए अब दूध कितना रिड्यूस हो चुका है। नियर अबाउट वन फोर्थ क्वांटिटी दूध रिड्यूस हो गया है। उसके बाद मैंने एक कटोरी ली है, उसमें मैंने टू टीस्पून कस्टर्ड डाइल्यूट किया है। उसमें मैंने थोड़े से मिल्क के साथ कस्टर्ड पाउडर को डाइल्यूट किया है। ये देखिए इस तरीके से उसमें बिल्कुल लम्प्स नहीं रहनी चाहिए। उसके बाद आप इसे दूध में मिक्स कर लीजिए और एक बॉईल ले लीजिए। ये देखिए इस तरीके से आप उसे मिक्स कर लीजिए। अब आप दूध को एक बॉईल दे दीजिए अच्छे से और कंटिन्यूस चलाते रहिए, क्योंकि इससे आपका दूध गाढ़ा हो जाएगा। ये देखिए इस तरीके से दूध का बॉईल आ चुका है। उसके बाद मैंने एक कप शुगर ली है। शुगर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी ले सकते हैं। अगर आप ज़्यादा मीठा खाते हैं तो थोड़ी सी ले सकते हैं ज़्यादा। ये देखिए इस तरीके से मैंने शक्कर डाल दी है। फ्रेंड्स, फ्रूट भी अपनी मिठास दूध में छोड़ देते हैं, इसलिए आप शुगर स्टार्टिंग में कम ही लीजिए। उसके बाद दूध को आप ठंडा करने के लिए रख दीजिए और फिर अपने फ्रूट्स कट करना स्टार्ट कीजिए। ये देखिए इस तरीके से मैंने सबसे पहले दो स्लाइसेस पपाया की ली, उसे मैंने कट किया। उसके बाद मैंने एप्पल्स लिए हैं दो, उसको आप अच्छे से कट कर लीजिए, उसको पील कर लीजिए और छोटे-छोटे पीसेस कर लीजिए। फ्रेंड्स, कस्टर्ड में हमें मैंगोज़, चीकू और ग्रेप्स भी बहुत अच्छा टेस्ट देते हैं, आप वो भी ले सकते हैं। मेरे पास जो अवेलेबल सीजनल फ्रूट्स थे मैंने उसी से fruit custard बनाया है। आपके पास जो फ्रूट्स अवेलेबल हैं आप उससे fruit custard बना सकते हैं।
ये देखिए, मैंने सारे फ्रूट्स ऑलमोस्ट मेरा एप्पल कट हो चुका है। फ्रेंड्स, आप इसमें जो भी फ्रूट्स लेंगे आपको उसको अच्छे से पील करना है, चाहे आप ग्रेप्स लें उसको भी अच्छे से पील कर लीजिए। ये देखिए, उसके बाद मैंने लिया है लास्ट में आपको बनानास कट करना है, क्योंकि बनानास और एप्पल बहुत जल्दी काले हो जाते हैं कट करने के बाद, और वो हमारे कस्टर्ड में फिर ब्लैक कलर जैसे दिखते हैं। इसलिए आप चाहें तो उसे एक कटोरी दूध के अंदर भी कट कर सकते हैं, जिससे फ्रूट्स काले नहीं पड़ें। और अगर दूध नहीं है तो आप उनको इमीडिएट कट करके और डाल दीजिए। लेकिन आपको ये ध्यान रखना है कि आपका दूध बिल्कुल ठंडा होना चाहिए। गर्म दूध में आप फ्रूट्स बिल्कुल नहीं डालें, अदरवाइज़ आपका कस्टर्ड कड़वा हो सकता है। ये देखिए, मेरे पास अनार हैं, उसके बाद मैंने लिए हैं एप्पल्स, पपाया और लास्ट में बनानास। मैंने इसमें दूध में बनानास ऐड कर लिए हैं। बनाना ऐड करने के बाद मैंने इसमें लिया है एप्पल, एप्पल डाल दिया है। उसके बाद मैंने इसमें ऐड किया है पपाया। पपाया ऐड करने के बाद मैंने यहाँ पर लिए हैं अनार के दाने। अनार के दाने बहुत अच्छा कलर देते हैं कस्टर्ड को। फ्रेंड्स, हमारा कस्टर्ड सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है। आप इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। आप इसे चाहें तो थोड़ी देर रेस्ट के लिए भी रख सकते हैं। उसके बाद मैंने एक बाउल लिया है, उसमें कस्टर्ड पोर कर लिया है, सर्व कर लिया है। फ्रेंड्स, आप कस्टर्ड के ऊपर गार्निशिंग के लिए अनार के दाने भी स्प्रिंकल कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे अनार के दाने से स्प्रिंकल किया है, आप चाहे तो ड्राई फ्रूट से भी गार्निश कर सकते हैं। ये देखिए हमारा कस्टर्ड कितना यमी दिख रहा है। फ्रेंड्स, आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Subscribe is must. Thank you, thanks for watching. Drop a like, leave a comment.